आजकल पटना वाले खान सर खूब फेमस हुए हैं। वैसे उन पर कई विवाद भी हैं, लेकिन इतने विवादों के बावजूद भी पटना वाले खान सर की लोकप्रियता में कोई कमी नहीं आई है। खान सर की लोकप्रियता का आलम यह है कि अब बॉलीवुड वाले भी इनके फ़ैन होते जा रहे हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि खान साहब किस चीज़ से सबसे ज़्यादा प्रभावित है? कौन सी चीज़ है जिसने उन्हें बहुत दुखी कर रखा है? आपको ये बता दें कि भोजपुरी भाषी होने के कारण खान सर जो हैं वो बहुत दुखी हैं भोजपुरी गानों से। उनका मानना है कि भोजपुरी में 20 परसेंट गाने ही अच्छे बनते हैं, कर्णप्रिय बनते हैं और 80 परसेंट गानों को तो आप अपनी माँ बहन के साथ बैठकर नहीं देख सकते। माँ बहन तो छोड़िए, आप अपनी प्रेमिका के साथ भी बैठकर नहीं देख सकते क्योंकि वो इतने वल्गर होते हैं कि उसके वर्ड भी दोहराए नहीं जा सकते। वैसे खान सर ने जो कहा है वो बहुत ही सटीक बात है। भोजपुरी में अश्लीलता को लेकर काफ़ी लोग परेशान हैं। लोग काम कर रहे हैं कि अश्लीलता दूर हो, लेकिन अश्लीलता दूर होने का नाम ही नहीं लेती। आए दिन भोजपुरी में कोई न कोई ऐसा गाना आता ही है जिससे भोजपुरी इंडस्ट्री शर्मसार हो जाती है। और तो और अपने इस वीडियो में जो कि वो यूट्यूब पे पढ़ाते हैं, उस वीडियो में खान सर ने कई ऐसे गानों को बताया भी कि ये ऐसे गाने हैं जिन्हें सुनने के बाद आप अपनी आंखें शर्म से नीची कर लेंगे। खान सर की इस जो बेबाकी से की गई बात है उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे, हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। भोजपुरी की अश्लीलता के लिए आप किसे जिम्मेदार समझते हैं, हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।